यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा realme C3 के अपकमिंग न्यू अक्टूबर मंथ के नए सॉफ्टवेयर अपडेट के बारे में। यहाँ पर दोस्तों मेरे पास कुछ ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आ चुका है realme C3 के अपकमिंग अक्टूबर मंथ के अपडेट के रिगार्डिंग। तो इसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और काफ़ी सारे कमेंट्स भी आ रहे थे, मतलब हर एक वीडियो के नीचे ये कमेंट देखने को मिल जाता था कि realme C3 में अक्टूबर मंथ का जो अपडेट है वो कब देखने को मिलेगा और साथ में कौन से कौन से फीचर्स को लेकर आएगा। तो इसी के रिगार्डिंग मैंने पूछा है रियलमी वालों से और उन्होंने मुझे जो बताया है वो मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताऊंगा। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel और Telegram Group को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लो। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जल्दी से जाओ और जाके Telegram Channel और Telegram Group में ज्वाइन कर लो, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं हम सीधा ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन के रिगार्डिंग। तो मैंने भैया बात किया यहाँ पे रियलमी वालों से ऑफिशियली कस्टमर सर्विस वाले ऑप्शन के जरिए, जो कि रियलमी कम्युनिटी में अवेलेबल है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे पूछा कि भैया realme C3 में October update कब आएगा। जो सवाल आप मेरे से पूछते हो ना, मैंने वही सवाल यहाँ पे पूछा है रियलमी वालों से। यहाँ पे भैया इन्होंने थोड़ा सा टाइम लिया है और मुझे बताया कि भैया sir our team is working on the upcoming update and will roll out the update soon and as when an update will be available you will surely notified on your device. मतलब कि यार इन्होंने हमेशा की तरह घुमा फिरा के जवाब दिया है कि भाई हमें अभी कुछ नहीं पता, जब अपडेट आएगा तो आपको सॉफ्टवेयर अपडेट वाले सेक्शन पे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद मैंने इनसे पूछा कि भैया बट when and version कौन सा होगा, तो इन्होंने मुझे बताया कि sir the next update will be C dot forty five but as of now the specific timeline for the same is unavailable. मतलब यार जो नेक्स्ट वर्जन में देखने को मिलेगा realme C3 के अंदर वो यहाँ पे होने वाला है C dot forty five. लेकिन जैसे कि इन्होंने बताया कि स्पेसिफिक टाइमलाइन मतलब कब देखने को मिलेगा इसके बारे में फिलहाल कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन वीडियो देखो मैं आपको आगे बताऊंगा, वो इन्फॉर्मेशन भी मैंने बाहर निकाला है इन लोगों से। और यहाँ पे उसके बाद वही घिसे पिटे से लाइन की आप हमारे रियलमी कम्युनिटी के साथ बने रहो, जब कोई अपडेट आएगा तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर बात आती है भैया सी डॉट फोर्टी फाइव कैसे हो सकता है ना, क्योंकि अब तक तो भैया ए डॉट ही अपडेट आ रहा था, जैसे कि ए डॉट थर्टी थ्री या फिर ए डॉट फोर्टी वन या फिर जो लेटेस्ट वर्जन फिलहाल चल रहा है वो यहाँ पे ए डॉट फोर्टी थ्री। तो I think इनसे कोई मिस मतलब इनसे आ, कोई मिस्टेक हुआ है या फिर ए से सी हो जाएगा, ठीक है। या तो हमें ए डॉट फोर्टी फाइव का अपडेट देखने को मिलेगा या फिर जैसे कि इन्होंने बताया कि सी डॉट फोर्टी फाइव का अपडेट देखने को मिलेगा। मुझे नहीं पता, इन्होंने सी डॉट फोर्टी फाइव बताया है तो मैं आपको सी डॉट फोर्टी फाइव बता रहा हूँ, लेकिन realme C3 के अंदर सी डॉट करके अपडेट अभी तक नहीं आए हैं। जितने भी अपडेट्स फिलहाल आए हैं मतलब फेब्रुअरी से लेकर अब तक सबके सब ए डॉट अपडेट है, मतलब A dot zero three, A dot one five, A dot two five, उसके बाद ए डॉट टू वन भी आया था शायद बीच में, फिर A dot thirty three, A dot thirty seven, A dot forty one, A dot forty three, ऐसा यहाँ पे सीन था। अब यहाँ पे ए डॉट फोर्टी थ्री के बाद सी डॉट फोर्टी फाइव आएगा या फिर ए डॉट फोर्टी फाइव आएगा वो मुझे नहीं पता। इन्होंने बताया कि सी डॉट फोर्टी फाइव आएगा। उसके बाद मैंने इनसे पूछा कि भैया okay thank you and one more thing, update इस मंथ ही आएगा ना, क्योंकि पिछले अपडेट में अगस्त सिक्योरिटी पैच था तो टेक्निकली अक्टूबर पैच मिलना चाहिए। तो इन्होंने मुझे बताया कि sir it has been schedule for October only, but as per the details by the team it has been delayed to due software issues. इसका मतलब यार जो अपडेट है ना उसको भैया अक्टूबर मंथ के लिए स्केड्यूल किया गया है, लेकिन फिलहाल जो यहाँ पे न्यूज़ निकल के आ रहा है कि as per the details by the team it has been delayed to due software issues, मतलब कुछ सॉफ्टवेयर इशूज़ की वजह से जो अपडेट से uh, उसमें यहाँ पे डिले देखने को मिला है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया, जैसे कि रियलमी वालों ने मुझे बताया कि uh, जो अपडेट है वो अक्टूबर मंथ के लिए स्केड्यूल किया गया है। अब जहाँ तक बात है अपडेट कब देखने को मिलेगा, तो रियलमी वालों ने यहाँ पे क्लियर कट नहीं बताया कि हमें अपडेट एग्जैक्ट कब देखने को मिलेगा, लेकिन जहाँ मतलब जितना मुझे पता है, जितना मैंने देखा है, मतलब रियलमी के जो अपडेट्स रोल आउट करने के जो तरीके होते हैं ना, जितना मुझे पता है जो अपडेट है वो आपको 25 के बाद देखने को मिल जाएगा, जैसा मुझे लगता है, ठीक है। ऑफिशियल नहीं है ये, लेकिन जहाँ मतलब जैसा मैंने देखा है बिफोर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर आपको अपडेट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे जो पिछला पैच है, जो सिक्योरिटी पैच है, वो फिलहाल रियलमी सी थ्री में चल रहा है अगस्त का, ठीक है। सितंबर का पैच हमें देखने को नहीं मिला है, तो ऑब्वियसली आपको अक्टूबर का जो सिक्योरिटी पैच है वो देखने को मिल जाएगा। तो ये दोस्तों कुछ ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन, कुछ ऑफिशियल चैट जो मतलब मैंने जो बात किया रियलमी वालों से वो मैंने आपको बता दिया है, वो मैंने आपको दिखा दिया है। अब जहाँ तक बात है अपडेट के अंदर हमें क्या कुछ देखने को मिलेगा, तो मैं आपको बता दूँ ये ऑफिशियल नहीं है, ये बस एक्सपेक्टेड है। और जैसे कि आपने देखा होगा पिछले दो तीन महीनों से रियलमी के सभी स्मार्टफोन्स के अंदर कलर सेवन पॉइंट टू के जो फीचर्स थे वो रोल आउट हो रहा है वन बाई वन, ठीक है। तो यहाँ पे रियलमी सी थ्री में सबसे पहले तो आपको मिलेगा अक्टूबर मंथ का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच, जो कि यहाँ पे होने वाला है फिफ्थ अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी की। साथ में आपको मिल जाएगा भैया सुपर पावर सेविंग मोड, जो कि एक कलर सेवन पॉइंट टू का फीचर है। तो ये जो फीचर है ये सुपर पावर सेविंग मोड ये अब मिल सकता है रियलमी सी थ्री में। साथ में यहाँ पे मिल सकता है रियलमी सी थ्री के अंदर मल्टी यूजर मोड का सपोर्ट, जो कि अभी तक नहीं आया है, मतलब ऑलमोस्ट सभी डिवाइसेस के अंदर ऑलरेडी रोल आउट हो चुका है, लेकिन रियलमी सी थ्री में अभी तक मल्टी यूजर मोड का जो सपोर्ट है वो देखने को नहीं मिला है। तो मल्टी यूजर मोड और साथ में सुपर पावर सेविंग मोड का जो सपोर्ट है वो हमें रियलमी सी थ्री में आ, मिल सकता है अक्टूबर मंथ के अपडेट के जरिए। और जैसे कि मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि रियलमी की तरफ से अपना एक क्लीनर ऐप आने वाला है, मतलब क्लीनर ऐप तो नहीं आएगा, बेसिकली जो फ़ोन मैनेजर के अंदर जो क्लीन अप वाला एक, एक ऑप्शन था ना, क्लीन अप वाला एक फीचर था, वो ऑप्शन वापस आने वाला है। और साथ में जो वायरस स्कैन वाला फंक्शन था वो भी वापस आने वाला है, ठीक है। लेकिन इस बार क्लीन मास्टर वाला सीन नहीं होगा, इस बार रियलमी वालों ने खुद बनाया है इस क्लीन अप वाले फंक्शन को और वो वायरस स्कैन वाले फंक्शन को, मतलब फीचर को, तो वो भैया यहाँ पे आ सकता है। अब देखो अक्टूबर में आएगा कि नहीं आएगा गारंटी नहीं है, क्योंकि रियलमी वालों ने बताया कि Q4 में आपको रियलमी की तरफ से क्लीनर फंक्शन और जो वायरस स्कैन वाला फंक्शन है वो देखने को मिल जाएगा फ़ोन मैनेजर के अंदर। अब काफ़ी लोग समझ रहे हैं कि भैया अक्टूबर मंथ के जरिए आएगा, नहीं नहीं भाई बिल्कुल भी नहीं, अक्टूबर मंथ में आ सकता है, क्योंकि Q4 बताया है, Q4 का मतलब होता है अक्टूबर नवंबर दिसंबर, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्लीनर है वो भी हमें देखने को मिल सकता है। तो ये दोस्तों कुछ एक्सपेक्टेड चेंज लॉग और साथ में वही घिसे पिटे से line, fixed some known issues and improved system stability. तो ये दोस्तों कुछ एक्सपेक्टेड चेंज लॉग जो कि देखने को मिल सकता है realme C3 के अंदर। फिर से बता देता हूँ, ये ऑफिशियल नहीं है, ये बस एक्सपेक्टेड चेंज लॉग है। जो ऑफिशियल था वो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बता दिया था आ, कि जो वर्जन है वो यहाँ पे होने वाला है सी डॉट फोर्टी फाइव और आ, जो यहाँ पे अपडेट्स है उसको अक्टूबर मंथ के लिए स्केड्यूल किया गया है। ये जो इन्फॉर्मेशन है ये ऑफिशियल है, लेकिन यहाँ पे जो चेंज लॉग मैंने आपको बताया ये एक्सपेक्टेड है। तो इतने ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर यही सब बताना था आपको कि realme C3 का यहाँ पे क्या सीन चल रहा है, क्योंकि रोज़ाना कमेंट्स आते हैं भाई realme C3 में अपडेट कब आएगा, realme C3 में कौन से कौन से फीचर्स के साथ में अपडेट आएगा, मतलब रोज़ाना कमेंट्स देखने को मिल जाता है। तो सोचा कि वीडियो बनाता हूँ, डिटेल में बताता हूँ कि जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है वो क्या है और जो एक्सपेक्टेड है वो क्या है। तो मैंने आपको सब कुछ बता दिया है, ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन भी बता दिया है विथ प्रूफ, और साथ में जो एक्सपेक्टेड चेंज लॉग है जो कि मतलब देखो यही आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि पिछले दो तीन महीनों से यही आ रहा है, मतलब हर एक डिवाइस में धीरे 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 यही आ रहा है, बैक टू बैक ColorOS 7.2 के जो फीचर्स है वही हमें देखने को मिल रहा है। तो realme C3 में जो बचे कुछ फीचर्स थे ColorOS 7.2 के वो हमें देखने को मिल जाएगा, और साथ में हमें मिलेगा सिक्योरिटी पैच, और जैसे कि मैंने बताया क्लीनर ऐप आ सकता है और जो बग फिक्सेस है वो भी आपको देखने को मिल सकता है। तो इतना ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर, जब अपडेट आएगा, जब ऑफिशियल अपडेट आएगा तो उसके बारे में आपको जरूर से बता दूंगा, ठीक है। तो इतना ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में अपने वीडियो के साथ, तब तक के लिए ऐसे ही बन रहे हमेशा स्मार्ट रहिए।
So now I gotta say goodbye.